विजए दर्शमी के इस khas मौके पर आज जो मुंबर में शिवसेना की एक बड़ी रैली होने जा रही है और आपको बता दे शिवसेना के लिए विजए दर्शमी बेहद माइने रखती है क्योंकि विजए दर्शमी के दिन ही शिवसेना की स्थापना होई थी और इस रैली को लेकर सारी तयार्या पूरी हो जुके माहराश के मुख्य मंतरी एकनाश शिंदर्श वसेना की दर्शेयर रैली को संबोधित करने के कुछ देखे और महराश्ट की सियासत से जुड़ी हुई इस वक्त बड़ी खबर आ रही है उद्दव गुट के पांच मले शिंदे गुट में शामिल होंगे दो सांसत भी हो सकते हैं शामिल इस वक्त की बड़ी खबर आपको सियासी तोर पर बता दे कि शिंदे गुट में विधायक शामिल होंगे जानकारी आप तक पहुँचा रही है जो कि महराश्ट की सियासत से निकल का सामने आ रही है हलाकि महराश्ट की सियासत में किस तरह से बड़ा बदलाव देखने को मिला उस बीच अब उधव गुट के पाँच एमेले शिंदे गुट में शामिल होंगे जिनमें दो सांसत भी हो सकते हैं शामिल शिंदे गुट में शामिल होंगे ये विधायक और ये आज की कवायद नहीं है बलकि बहुत दिनों से कोशिश चल रही थी लेकिन आज का दिन चुकि श्वसिना के सापना दिवस के तौर पर तो आप समझ सकते हैं कि दोनों जो खेमा है यानि उधव खेमा और शिंदे खे ये चाहता है कि खुद को मजबूत करे और सियासत में मजबूती कैसे आती है आंकडों से आती है आंकडे वो विधायक के तौर पे हो सकते हैं वो सांसत के तौर पे हो सकते हैं और इसी कोशिश में फिलहाल कौन है एक नाशिंदे मैं सीरिया आपको ग्राउंड के लिए चल इसे सुबा से की जुजी जिनकी चीम मौझूद है एकनाज शिंदे महराज की राज़िती में वो बड़ा नाम बन चुका है जिसने ऐसा खेल खेला जो किसी चमतकार से कम नहीं है मुखे मंतरी बनने के बाद एकनाज शिंदे अपने जीवन की अपने राज़ितीक जीवन की सबसे बड़ ग्राली को संभूधत करने वाले है देशेरा रैली जिसके इस आपना बालत साब ठाकरे ने किनी उनने जून 1966 में और उसके बाद जिस तरीके से इस ग्राली को एतिहा जाया गया है जहां पर एक तरफ बालत साथ ठाकरे आपको दिखाई दे रहे हैं तो दूसरी तरफ आप देखे आनंदीगे हैं जो कि एकनाज शिंदे के राजवतिक गुरू रहे हैं 15 साल तक उनी की छत्र चाया में उन्होंने राज़िती का पूरा कखगा सीखा और इसके साथ ही फिर आप देख सकते हैं एकनाज शिंदे की ये तस्वीर जो कि सीधे तौर पर ये बताते हुई नजर आ रही है कि किस तरीके से एकनाज शिंदे मुख्यमंत्री के तौर पापाती के लिए महराश्यू की जनता के लिए काम कर रहे हैं क्योंकि ये सफश्ट तौर प परंपरा को आगे बढ़ाते हुए आज ये भवे रैली होने जा रही है दशेरा रैली जो की हर साल विजय दश्मी के मौके पर होती है और शिफ सेना की स्थापना जो बाला साथ ठाकरी की तरफ से की गई थी अपने साथियों के साथ नारियल फोड़ कर और उसके बाद ये कह शुरू हो चुका है दावा ये है कि धाई लाग से तीन लाग तक शिफ सेनी के हां पर पहुंचेंगे लोग पहुंचेंगे कारेकरता पहुंचेंगे और शाम पांच बजे के आसपास औपचारिक शुरूआत इस पूरे कारेक्रम की हो जाएगी और अभी फिलाल आप तरीके से एक नाच्षिंदे इसी मंच के जरीए भावशिंद देंगे क्योंकि आपने देखा है कि इतिहास रहा है कि दशेरा रैली के मौके पर शिफ सेना प्रमुक मुख्यमंत्री यहां से एक बड़ा संदेश देते है जो कि हर एक शिफ सेनिक कारेकरता उसे आदेश के तौर पर लेता है और ये भी वतानी की कोशिश की जाती है कि अगले एक साल में शिफ सेना का किस तरीके का पॉलिटिकल एजेंडर रहेगा किस तरीके से शिफ सेना आगे बढ़ती हुई नजर आएगी पिछले दिनों जिस तरीके से पूरा का पूरा राज़ितिक पेर बत तो चूस किया गया है कि यहां चार लाग से जादा कारेकरता अराम से आप आए बैठ सके और शिफ सेना की तरफ से जो भी आज संदेश दिया जाएगा एकनाज शिंदे जो कि इस मंच के जरिये जो भी कहेंगे उसको बहुत गहराई से सुनते हुए हर एक कारेकरता यहां नसर आएगा